बिग बॉस सीजन 14 की फाइनलिस्ट निकी तंबोली एक बार फिर सुर्खियां बनाती हुई नजर आ रही है एक बार फिर सोशल मीडिया पर उनकी तस्वीर बहुत ही वाइरल हो रही है क्या है पूरी बात चलिए हम आपको बताते हैं हम सब जानते हैं कि बिग बॉस की फाइनलिस्ट रह चुकी निकी तंबोली कल कोरोना पॉजिटिव पाई गई थी इस बात की जानकारी खुद निकी ने अपने इंस्टा पर एक ओपन लेटर शेयर करके लोगों तक पहुँचाई थी आज फिर एक बार निकी तंबोली ने कुछ तस्वीरों को शेयर कर दिया है जिसके साथ उन्होंने कुछ ऐसा लिख दिया है कैप्शन में जिसके चलते अब वो इंटरनेट पर वाइरल होने लगी हैं क्या कुछ लिखा है निकी तंबोली ने आईए वो भी जानते हैं निकी तंबोली ने लिखा कि खुशी हमारे दिमाग की एक स्थिती है जब हम अपने दिमाग को पिछली गलतियों से और भविश्य की चिंता से दूर करते हैं तब हमें खुशी की अनुभूती होती है अपनी खुशी को अपने जरूरतों से जुदा कर दीजिए और बाहरी दुनिया से पूरी तरह से अलग कर दीजिए फिर देखिए आप इस वर्तमान स्थिती को इंजॉय करेंगे और खुशी को अनुभव करेंगे हमेशा खुश रही है निकी तमबोली ने इस कैप्शन के साथ एक नहीं दो नहीं चार-चर तस्वीरों को शेर किया है जिसमें वो अपने घर में खुद को टाइम देती हुई नजर आ रही है पूरी तरहा से कॉलिटी टाइम स्पेंड कर रही है कोरोना पॉजिटिव होने के बावजूद आपका क्या मानना है निकी तमबोली के इस अंदाज को लेकर कमेंट करके जरूर बताइएगा टीवी जगत की तमाम अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा